असलाम अलेकूम आज बनाएंगे चिकन तिखा ये मेरे श्टाइल में आप लोग देखना है इसमें क्या क्या चेहिए ये चिकन है आधा किलो बोनलेस चिकन इसके बड़े-बड़े पीस करियों में इसमें चेहिए अध्रक लसन दाल दूँँ पहले अध्रक लसन और लिम्बू का चूज दालेगे कादा लिम्बू का और नमक दाल के इसको मैरेनेट करके रखेगे एक दस पंदरा मिनिट के लिए आज से मिश्टाइब इस जीरा पॉड़र है काली मिरी है इलाइची पॉड़र हरी मिर्ची घरम मसाला दहीं और खोड़ा से प्रेस प्रिम दालेंगे इसमें लाल मिर्ची काली मिरी जीरा पॉड़र इलाइची पॉड़र ए थोड़ा करम मसाला हरी मिर्ची फूट के ए थोड़ा फ्रेस क्रीम दालेंगे तोड़ा एक दो चमस तेल अब ये बेशन को भूनेंगे हमें इसमें तोड़ा तेल डालके तोड़ा से तेल में भूनके चिकन तिका में बेशन काटा डालने से बहुत अच्छा बनता है टेस भी अच्छा होता है इसमें मसाला अच्छा पकड़ता है इसमें चिकन में इसको ज़र अच्छा से भून लेने का कुछ बहुए ऐसा चबून के इसको अच्छा से भून के तो यह दई के साथ इसको डाल देने का इस अब मसाले में अच्छा मिक्स करने का यह मसाला इसमें थोड़ा से फूट कलर मसाला अच्छा बनाने का यह मसाला बहुत टेस्टी बनता है अप लोग जरूर ट्राइ करना इसमें तरीके से छिकन तिका बनाते बहुत लोग मगर मेरा अलग स्टाइल है तोड़ा आप लोग जरूर ट्राइ करना इसमें दाल देंगे इसमें कि अच्छे से मिक्स करेंगे इसको कलर भी अच्छा आथा इसमें और इसमें जो दुआ देते हैं कोईले का देते हैं मैं तो दालचीनी का देते हूं इसमें कि थोड़ा मक्कान दाल देने का या तो गी दाल सकते हैं तेल दाल सकते हैं जो भी कि इसको ढखके रख देने का एक पांच मेर्ट रखके इसमें अच्छा से टेस्ट आता ही तो थोड़ा से तेल इसमें दालके इसको सलिया में भी दालके सेख सकते पहले तो फ्राइपेन में थोड़ा करने का सोटे कर लेने का फिर सलिया में दाल सकते हैं तो कांडी में दाल सकते हैं मैं तो खाली इसमें फ्राइपेन में करी हूं आप लोग भी ऐसा ट्राय करना बहुत ही टेस्टी बनता है और बहु भी मिरिये जीरा पाउडर, विलैची पाउडर उसमें लाल मिल्ची ज्यादा तो मसाला नहीं है में गरम श्रावा थोड़ा पाऊडर इसको पलटी करने का अप्रटी करके थोड़ा इसको इसमेज पका देका है बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग ज़रूर ट्राइब करना है it, इसको ठेस्टों क्थो त्ट olan 117 पका लेनिका संब। यह वह घया, तैर यौद है बहुत अच्छा बनता है चिकन ठिक का अपने आप लोग ज़रूरboot आप लोग ज़रूर ट्राइय करना है। जरूर जरूर ट्राय करना, लाइक करना, शेयर करना, लापीस, अस्तलाव अलेकूम.